दोस्तों कैसे हैं? आज दोस्तों आ चुके कई सारे ढेरों अपडेट्स। अब आपको पता ही है शोज तो होने वाले हैं एक के बाद एक, कल पोर्चुगल प्रो होने वाला है, लेकिन उससे पहले हम अपडेट में बात करेंगे यहाँ पर एक बहुत ही खास एथलीट की। ये नाम आ जाता है इसमें रूबेल मॉस्कुरा यानी कि नेक्जिला का। अब देखो हमें पता होना चाहिए कि नेक्जिला कंपीट करने वाले इसी महीने में होने वाले दुबई प्रो के अंदर, जो एक बहुत ही बड़ा शो है। दुबई प्रो एक एक लाख डॉलर का प्राइज मनी ऑफर करने वाला शो है जिसमें कि एथलीट्स कंपीट करना चाहते हैं इस बार। अभी तक जो दो बड़े नाम निकल करके आए हैं वो बस आए हैं, एक तो बहरूज तबानी का और दूसरा यही नेक्जिला का। तो अगर एक लाख डॉलर प्राइज मनी की ही बात है, उस हिसाब से ये दो नाम छोटे पड़ेंगे शो में। हम लोग डेफिनेटली यहाँ पर और एथलीट्स को देखना चाहेंगे, बड़े नामी एथलीट्स को मेंस ओपन बॉडी बिल्डिंग में। फिलहाल यहाँ पर रुबेल ने अपना अपडेट दे दिया और उसी वाले मैजिकल मिरर के आगे खड़े हुए हैं जहाँ पर कि सारे पुराने ऑक्सीजन जिम में एथलीट्स खड़े हो चुके हैं। इस बार रुबेल मस्कुरा की काफ़ी तारीफ हुई है इस वाले अपडेट में, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ना राउंड राउंड लग रहे हैं, शोल्डर्स भी इनके काफ़ी फूले हुए, चेस्ट भी बहुत हार्ड और लेग्स तो इनके हमेशा से बहुत स्ट्रॉन्ग रहे हैं। अपने बहुत ही बड़े ट्रैप्स के कारण ये जाने जाते हैं जो आउट ऑफ द वर्ल्ड लगते हैं, इवन इतने ज़्यादा बड़े कि इनके प्रपोर्शंस को बिगाड़ भी देते हैं अकॉर्डिंग टू द जजेस। तो यहाँ पर रुबेल मस्कुरा इस बार क्या करेंगे इस आने वाले दुबई प्रो में? देखो मुझे लगता है कि अगर दो चीज़ें ये अपने साथ में लेकर के आते हैं, पहली करेक्ट पोजिंग, दूसरा कंडीशन बॉडी, ये दो चीज़ें इन्हें ऊपर की प्लेसिंग दिलवा देगी। ऊपर की प्लेसिंग मतलब अगर इस वाले शो में सिर्फ बहरूज तबानी ही इनके साथ में खड़े रहे तो मान के चलो कि रुबेल थर्ड या फोर्थ तक की प्लेसिंग ला सकते हैं, इवन सेकंड भी आ सकते हैं। यहाँ पर मैं दो चीज़ों पर फिर से आपको गौर करने के लिए बोल रहा हूँ, करेक्ट पोजिंग और कंडीशनड बॉडी। अब ये ऑक्सीजन जिम के कोचेस के अंडर आ चुके हैं और स्पेशली क्रिस कॉर्मियर के साथ में ये ट्रेन कर रहे हैं। अब क्रिस तो कंडीशनिंग निकलवाते ही हैं एथलीट्स की। अब देखो प्रपोर्शंस की बात तो ये है कि ये धीरे धीरे करके ही ठीक होते हैं और कुछ अपने बॉडी का एक फ्रेम होता है, एक स्ट्रक्चर होता है जो रुबेल का उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है कि फेवर करे इनको टॉप प्लेसिंग्स लेकर आने के लिए, लेकिन स्टिल जो चीज़ इनके हाथ में है वो यही है, एक ठीक तरीके से प्रपोर्शंस को बिल्ड करना, एक टाइम लगेगा उसमें, लेकिन इस वाले पर्टिकुलर शो में ठीक पोजिंग और कंडीशन बॉडी इनको ऊपर लेकर के जा सकती है। इससे ज़्यादा और कुछ नहीं बोलूँगा। बाकी इस मिरर के आगे मुझे ये इतने ज़्यादा इंप्रेसिव लगे, खास तौर से इस मोस्ट मस्कुलर को करते वक्त, जितना कि पहले कभी नहीं लगे। तो कुछ ये लाइटिंग का कमाल है, कुछ यहाँ पर आते आते एथलीट्स भी तगड़े हो जाते हैं। अब हम चलते हैं दोस्तों अगले एथलीट ब्रियन एंसले पे। अब देखो ब्रियन एंसले भी क्रिस कॉर्मियर के ही क्लाइंट हैं और ब्रियन इस बार कम्पीट करने के लिए इसी दुबई प्रो में आएंगे, लेकिन क्लासिक फिजिक में। ब्रियन के साथ सबसे बड़ा पॉइंट ऑफ क्रिटिसिज्म रहा है उनके स्मॉल लेग्स, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, टायलर मैनियन ने ये बात ओपनली बोली है कि इनके लेग्स इनको पीछे रख रहे हैं। यही लेग्स अगर बड़े हो जाए तो ब्रियन काफ़ी सारे एथलीट्स को जैसे अर्स कैलेंसिंस्की को आसानी से हरा देंगे, क्योंकि ब्रियन की अपर बॉडी बहुत ही बेटर है कई सारे इनके ऊपर वाले एथलीट से, कहीं ना कहीं लेग्स इनको पीछे कर देते हैं। अब देखो टायलर मैनियन इसी वाले शो को जज भी करेंगे दुबई को, तो ब्रियन के लेग्स को फिर से वो मद्देनज़र रखते हुए इनको पीछे कर सकते हैं। पॉइंट ये आता है कि ब्रियन को किससे पीछे करेंगे, सोच के देखने वाली बात है। ना तो इसमें अर्स आएंगे, ना इसमें रेमोन डीनो आएँगे, अभी तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट इनका नहीं है। क्रिस बमस्टेड आएँगे नहीं, वेस्ली विजर्स आएँगे नहीं। तो ब्रियन को हराने वाला कौन? कोई भी नहीं। तो इसीलिए क्रिटिसाइज होने के बावजूद भी, स्मॉल लेग्स होने के बावजूद भी ब्रियन इस वाले शो को जीत सकते हैं, इसके काफ़ी ज़्यादा आसार हैं। हैरानी की बात दोस्तों ये आती है कि अभी बिल्कुल एक अपडेट निकल करके यहाँ पर आया है रेमोन डीनो का। अब यूँ तो रेमोन डीनो चौदह हफ़्ते बाद OLYMPIA में कम्पीट करने वाले हैं, लेकिन इनकी बॉडी इतनी कंडीशनड और वेस्कुलर है, देख के लग रहा है जैसे कि आसपास ही किसी शो में कम्पीट करने वाले हों। इनके एब्स बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प और आर्म्स के अंदर बहुत ज़्यादा आपको वेन्स दिखेंगी। ये बॉडी चौदह हफ़्ते आउट तो नहीं दिख रही, ये बॉडी दिख रही है वन वीक या टू वीक आउट। तो पॉसिबिलिटी हो सकती है कि रेमोन कम्पीट कर ले पैसों के लिए दुबई प्रो जैसे शो में, लेकिन ये सिर्फ एक स्पेकुलेशन है, उससे ऊपर अभी तक कुछ नहीं। लेकिन रेमोन को देख करके इजीली इंप्रेस हुआ जा सकता है कि कितने ज़्यादा राउंड और थिक डेंस ये शोल्डर्स, आर्म्स और अपनी बॉडी को इस वक्त पे दिखा रहे हैं। इस बार रेमोन के लिए ना सिर्फ पोजिंग बल्कि काफ़ी ज़्यादा क्रिस्प और फुल आने भी एक चैलेंज रहेगा, क्योंकि इनको आर्नोल्ड क्लासिक में हरा दिया था वेस्ले ने। क्रिस बमस्टेड उनको हर साल हरा देते हैं। हालांकि रेमोन अपने कंट्री के लिए तो बहुत ही ज़्यादा एक फेवरेट एथलीट है, लेकिन सिर्फ फेवरेटिज्म से अब काम नहीं चलने वाला, अपनी बॉडी को और इम्प्रूव करना पड़ेगा, इन लैट्स को और ज़्यादा ब्रॉडर करना पड़ेगा, because Wesley पे तो है, क्रिस बमस्टेड पे तो है ब्रॉड let's. तो इसीलिए यहाँ पर रेमोन को कोई ना कोई अपना बॉडी पार्ट बहुत ही ज़्यादा ऐसा लाना होगा कि इस आने वाले OLYMPIA में सेकंड प्लेस तो कम से कम अपना वो उसमें दावेदारी साबित कर दे, क्योंकि फर्स्ट आना तो नहीं लगता कि उनके बस की बात है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि टायलर मैनियन से उन्होंने कुछ फीडबैक्स ज़रूर लिए होंगे कि किस वजह से वो पीछे हो रहे हैं। इस बार हमने देखा कि आर्नोल्ड क्लासिक में जब रेमोन खेल रहे थे तो OLYMPIA से पीछे की इनकी फिजिक यानी कि डाउन लग रही थी, ये बेस्ट पे अपने नहीं थे, इसीलिए यहाँ पर इजीली वेस्ले विजर्स ने इन्हें हरा दिया। OLYMPIA में इनको पीक करना ही पड़ेगा, लेकिन देखते हैं इस कंडीशन बॉडी के साथ उससे पहले क्या ये कोई और शो खेल लेते हैं। अब हमें पता है दोस्तों कल पोर्चुगल हो जाएगा। अब पोर्चुगल में दो बड़े एथलीट्स टकराने वाले हैं, नाथन डे आशा और विलियम बोनैक। विलियम बोनैक ने अपनी बॉडी अभी दिखा दी थी हाल ही में गेस्ट पोजिंग के दौरान। फिलहाल नाथन डे आशा ने भी अपनी फिजिक दिखा दी है अपने खुद ही के अपडेट में, और इसमें ये आपको इस तरीके से दिखाई देंगे। नाथन जिस तरीके से हमें लास्ट टाइम दिखाई दिए थे इटली प्रो के अंदर, वो फिजिक तो अब नहीं चलने वाली, क्योंकि वो एक ऑफ फिजिक थी उनके स्टैंडर्ड्स को देखते हुए, इसीलिए वहाँ पर बहरूज से हार गए थे। इस बार नाथन को बिल्कुल क्रिस्प आना होगा विलियम बोनैक के सामने अगर खड़े होना है तो। ये दोनों एथलीट्स अभी कुछ इस तरीके के कैलिबर में है कि कोई भी किसी को हरा सकता है, पर मुझे अभी भी स्ट्रॉन्ग चांसेस लगते हैं कि विलियम बोनैक इस वाले शो को जीत लेंगे और यहाँ पर अपनी जीत को दोबारा से कायम करेंगे। तो ये पूरी की पूरी लिस्ट निकल करके आती है। इसमें सारे के सारे एथलीट्स नए हैं सिवाय विलियम और नाथन के। इस वक्त इन दोनों को अपने ट्रंक नंबर मिल चुके हैं, दोनों एक साथ एक फ़ोटो में दिखाई दिए, और ये जाहिर है कि अब तक इनकी जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है वो हो चुकी होगी इस शो की। बाकी अपडेट की बात हो रही है तो विलियम का भी अभी एक ही अपडेट आया है, मतलब बहुत सारे अपडेट्स दे रहे हैं आजकल एथलीट्स शोज से पहले। तो आप लोग बताओ आपको किसके ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस लगते हैं। मैं थोड़ा विलियम की साइड पे ज़्यादा बायस्ड हूँ, मुझे लगता है वो एक कंडीशनिंग और एक हार्डनेस का बहुत ही बढ़िया पैकेज है as compare to Nathan De Asha.
बाकी आप लोग अपने थॉट्स लिख सकते हो। इसके बाद दोस्तों अगला अपडेट आता है Samson दौदा के ऊपर। अब देखो Samson दौदा पूरे तरीके से ऑक्सीजन जिम के अंदर अब रहते हुए प्रिपेयर कर रहे हैं। ये अभी से उन्होंने पाँच दिन पहले लिखा था कि अब ये अपना ब्लड वर्क भी कॉन्स्टेंटली मॉनिटर कर रहे हैं। इनफैक्ट इन्होंने एक डॉक्टर भी हायर कर लिया इसके लिए। तो I hope के Samson अभी हेल्दी होंगे। हेल्दी मतलब जो कॉम्पिटिटिवली एक हेल्दी स्टेट होती है किसी भी एथलीट की। हेल्दी मतलब वो नहीं कि एक नॉर्मल इंसान की तरह ब्लड रिपोर्ट्स आपके निकल करके आए, वो तो कभी भी नहीं आ सकते इन लोगों के। लेकिन एटलीस्ट इतना कि कोई बहुत बड़ा डैमेज अपनी बॉडी को ना पहुंचा रहे हो और कोई बहुत ख़तरनाक तरीके से ये अंदर से सफ़र ना कर रहे हो। तो Samson दौदा जिस तरीके से ग्रो कर रहे हैं, वो रेट कुछ ऐसा है कि सभी लोगों को हैरान कर दे रहा है। फिलहाल ये 320 330 पाउंड्स के आसपास हो सकते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने इनका अपडेट दिया था, जब ये उसी मैजिकल मिरर के सामने खड़े थे तो ये एक अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि ये 340 पाउंड्स पे है। अगेन अंदाज़ा था, मुझे नहीं लगता कि शायद ये 340 पाउंड्स पे उस वक्त पे होंगे। लेकिन अभी भी मान के चलो तो 320 330 के आसपास हो सकते हैं। हो सकता है ये 310 पे भी हो, क्योंकि बॉडी बिल्डर्स का ना साइज़ उतना ज़्यादा एकदम से बड़ा नहीं दिखता। एक 310 और 340 वाले एथलीट में ना आपको ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखेगा। बॉडी बिल्डर आपको तब बड़ा दिखेगा जब वो एकदम कंडीशनड होगा। वो होगा 250 पाउंड्स 270 पाउंड्स पे, तब वो ज़्यादा बड़ा दिखेगा। कंडीशनिंग बहुत ज़्यादा एक डिफरेंस क्रिएट कर देती है मसल्स में जब कट्स आते हैं तो वो एक ऑफ सीजन लुक से ज़्यादा बड़ा लुक आपको दिखाते हैं वही मसल्स। अभी से कुछ टाइम पहले उन्होंने अपनी एक बैक की फ़ोटो भी दिखाई थी जिसमें back lat spread back double कर रहे थे, तो उस चीज़ ने तो पूरे इंटरनेट को शॉक कर दिया था, यार इतनी तगड़ी बैक कैसे इन्होंने ग्रो कर ली। तो कहीं ना कहीं वही मास ये अब फ्रंट बॉडी में भी अपना ग्रो कर रहे हैं। अभी भी लोग लेकिन कमेंट सेक्शन में इनके लिए यही लिख रहे हैं कि यार कंडीशन आ जाना, मांस की कमी तुम में पहले भी नहीं थी अभी भी नहीं है, लेकिन कंडीशनिंग वो चीज़ है जो आपको हमेशा पीछे करके रखती है। तो ऑब्वियसली Samson दौदा या उनके कोई भी जो कोच हैं इस वक्त, इस बार इनको कंडीशन लेकर के आएंगे। अगर आप हार्डी शुपन या डायरेक्ट लंसफोर्ड वाली कंडीशनिंग एक्सपेक्ट कर रहे हो, वो तो नहीं आएगी इस साल भी, इतना तो हम देख सकते हैं, क्योंकि वो कंडीशनिंग लाने वाला जो एथलीट होता है वो शुरू से ही उस कंडीशनिंग को पकड़ के चलता है। जितने भी टॉप ओलंपियंस रहे हैं वो शुरू से ही आपको कंडीशन दिखेंगे। कुछ ऐसे रहे हैं जिन्होंने धीरे धीरे करके कंडीशनिंग अचीव करी है, लेकिन उसके बाद वापस से वो वैसे ही हो गए। जिनकी शुरू से थी ना वही चलते हैं सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट। यहाँ पर आपको मैं एक अच्छा अगर एग्जांपल दूं, बिग रैमी ने कभी एक आध पॉइंट ऑफ टाइम पे कंडीशनिंग पकड़ी 2018 में, 2020 में, उसके बाद फिर वैसे ही दिखने लग गए। तो जो एथलीट शुरू से पकड़ के चलेगा, जितने भी मिस्टर ओलंपियाज है, डोरियन, रॉनी, फिल या फिर डेरेक, हार्डी, डेक्स्टर, तो ये सारे एथलीट्स शुरू से ही कंडीशनिंग पकड़ के चले हैं। इनका मैं एग्जांपल यहाँ पर इसीलिए दे रहा हूँ क्योंकि Samson दौदा कंडीशन उतने नहीं आते और बनना चाहते हैं ये मिस्टर OLYMPIA. मिस्टर OLYMPIA बनना है तो शुरू से ही एक कंडीशनिंग वाली एक फिलॉसफी रखनी पड़ती है। ऐसा नहीं है कि अब Samson दौदा शुरू में कंडीशन नहीं थे, जब ये छोटे थे ना 2018-19 में तो ये कंडीशन भी थे। साइज़ एकदम से इतना ज़्यादा इन्होंने बढ़ा लिया कि वो क्रिस्पीनेस इनकी बॉडी से कहीं ना कहीं खो गई। इस साल वही चाहिए होगी इनको। बाकी यहाँ पर एक और अपडेट आ जाता है दोस्तों, यहाँ पर हमारे 212 पुराने चैंपियन शॉन क्लैरिडा के ऊपर। अब देखो, शॉन क्लैरिडा बहुत ही मुश्किल से अपडेट्स देते हैं, तो ये एक उन्होंने अपडेट दिया था जिसमें कि उन्होंने लिखा कि first and last update till show time. तो उन्होंने ये बोल दिया directly see you all in Vegas, यानी कि चौदह वीक से आउट है OLYMPIA से। ये इनका पहला और आखिरी अपडेट था और ये बात बिल्कुल यकीन करने वाली है क्योंकि शॉन क्लैरिडा नहीं देते अपडेट्स। तो अगर ये इस तरीके से चौदह हफ्ते दूर दिख रहे हैं ना, तो OLYMPIA में बहुत ही अच्छे दिख सकते हैं। अगेन ये भी कहीं ना कहीं अपनी कंडीशनिंग अब खोते जा रहे हैं, वही क्रिस्पीनेस जो ये दो हज़ार बीस और इक्कीस के OLYMPIA तक दिखाया करते थे, कहीं ना कहीं अब कियॉन पियर्सन फ्यूचर बनते जा रहे हैं क्योंकि वो एक फुलनेस भी दिखाते हैं और थोड़ी बहुत कंडीशनिंग इंक्रीज करने लग गए हैं अपनी बॉडी में। कियॉन इनसे कहीं ना कहीं हार्डनेस के मामले में हार जाते हैं, बैक और ग्लूट्स के मामले में, लेकिन हमने पिछले साल ये देखा था कि कियॉन ने वो दो बॉडी पार्ट्स भी इंप्रूव करे थे और साथ ही साथ अब उनकी बॉडी ज़्यादा मसल मैच्योरिटी पकड़ती जा रही है। Shaun Clarida already muscle maturity में कियॉन पियर्सन से बहुत सीनियर है, लेकिन कहीं ना कहीं वही साइज़ में लैक करना इनको पुश कर रहा था उस तरफ पे कि ये ज़्यादा ज़्यादा राउंड होकर के आए और उस चक्कर में कंडीशनिंग इन्होंने खो दी थी। क्लैरिडा का एक जो सबसे बेस्ट पॉइंट था वो था 176 पाउंड्स पे जब इन्होंने लीजेंड स्पोर्ट्स खेला था। बहुत हल्के थे लेकिन बहुत खतरनाक थे, सारे मेंस ओपन बॉडी बिल्डर्स को हरा दिया था। कहीं ना कहीं उसी पॉइंट पे ये सबसे ज़्यादा बेस्ट दिखते थे, लेकिन फिलहाल ये भी अपने आप को पुश करते जा रहे हैं और इनका गट निकल गया था पिछले साल के OLYMPIA तक। अब वो सारी चीज़ें इनको कंट्रोल में करनी है और इस बार इनको कंडीशन भी आना है स्मॉल वेस्ट को लेकर के, जैसे कियॉन पियर्सन वैक्यूम मार लेते हैं, कहीं ना कहीं वो चीज़ इनको भी चेज़ करनी पड़ेगी क्योंकि आजकल जजेस की डिमांड है। अदरवाइज़ अगर उन सारी चीज़ों को हटा दिया जाए तो शॉन क्लैरिडा सही में एक बहुत ही कंप्लीट एक थ्री डी लुक वाले स्मॉल मिनी रॉनी कोलमैन कहलाए जाते हैं। इस बार मुझे ऐसा लग रहा है इस वाले अपडेट में कि इनके लेग्स पहले से बड़े हुए हैं। वही लेग जो पहले बहुत छोटा दिखता था, आप इस साइड पे देख सकते हो जो लेफ्ट वाला लेग है वो इस बार काफ़ी बड़ा दिख रहा है और राइट वाला लेग पहले से भी और बड़ा दिख रहा है, पर इम्बैलेंस अभी भी एग्जिस्ट कर रहा है वहाँ पे। देखते हैं इस साल ये क्या करते हैं और किस तरीके से कियॉन पियर्सन को चैलेंज करते हैं, किस जगह पर सबसे ज़्यादा ये इंप्रूव करते हैं। बाकी इंप्रेसिव फिजिक अपडेट है अगर चौदह वीक्स आउट के हिसाब से हम देखें तो। इस वक्त स्टीफन मटाला का वज़न नापा जा चुका है कल मिस्टर बिग इवोल्यूशन में खेलने के लिए, क्योंकि ये क्लासिक फिजिक में खेलेंगे उसके लिए वज़न नापना हर एक एथलीट को ज़रूरी होता है ताकि ये मेक श्योर किया जा सके कि वो ओवरवेट ना चल रहा हो अपनी हाइट के हिसाब से। और इस बार एक अच्छी खासी प्रेप करने के बाद स्टीफन आखिरकार रेडी हो गए हैं। इन्होंने ये लिखा था अभी से सत्रह घंटे पहले कि कोई मैंने फ़िल्टर नहीं लगाया, ये मेरी बॉडी आप देख लो। और साथ ही साथ इन्होंने लिखा कि मुझे दो दिन और एक नाइट लगेंगे फिल होने के लिए और फिर उसके बाद बहुत ही ज़्यादा ये अच्छी बॉडी दिखा पाएंगे। अब देखो इनसे लोगों को इतनी ज़्यादा उम्मीदें हैं कि इस बार मिस्टर बिग इवोल्यूशन यही जीतेंगे, क्लासिक फिजिक में इनको कोई नहीं हरा सकता। बहुत ही कम अब समय बचा है, वज़न नापा जा चुका है, ऑलरेडी इन्होंने कार्ब लोडिंग भी थोड़ी बहुत कर ली है लगभग फिफ्टी परसेंट से ऊपर, और अब थोड़ी सी और करेंगे और कल के लिए शो रेडी हो जाएंगे। इनकी फिजिक बहुत ही ज़्यादा रॉक सॉलिड लग रही है इस वक्त पे, जो ये हमेशा दिखते हैं। क्या आप लोग भी बहुत कॉन्फिडेंट हो उनको लेकर के, आपको भी लगता है कि ये जीत जाएंगे क्लासिक फिजिक? लिखना। बस दोस्तों आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।